देश में ब्रश्टाचार के खिलाफ मुईम छेडने वाले सामाजिक कारिकरत अन्ना हजारे अब पियम मोधी पर जमकर हमला बोला है उनका कहना है कि मोधी को प्रधान मंतरी पत का गमण हो गया है बुजर्ग अन्ना हजारे ने मोधी की बारे में कहा कि उन्हें प्रधान मंतरी बनने के बाद घमन डो गया साथ उनका दावा है कि मोधी ने प्रधान मंतरी बनने के बाद उनके किसी भी पत्र का जवाब नहीं दिया अन्ना का कहना है कि पिछले तीन सालों में उन्होंने प्रदान मंत्री मोधी को तीस पत्र लिके है लेकिन किसी का भी जवाब उनकी ओर से नहीं आया हजार एने इहब बात शनिवार को सांगली जीले में आधपाडी तैसिल आम जन सभा को संबोधित करते हुए कही हजार इस से पहले भी तेईस मार्च से नहीं दिल्ली में एक और अंदुलन की घोशना कर चुके है आत पाड़ी में शनिवार को आजूतियर रैली, 23 मार्ष को दिल्ली में होने वाले अंदुलन से पहले लोगों को तयार करने वाले अन्ना की तीन रैलियों में से एक रैली थी अंदुलन को लेकर उन्होंने सरकार को चेता ते वे कहा, सरकार को चेतानी के लिए अपनी और से सबसे बड़े स्तर का अंदुलन होगा उन्होंने कहा कि लोग पर लागू करना और लोकायोक्त की न्यूक थी उन्ती खास मांग रहेगी साथी किसानों को पाच जज़ा रुपए एक पेंशन की बात कहेंगे HCN News की रिपोर्ट